हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है एक तरफा प्यार, जिसे सब एक तरफा कहते हैं पर दिल मानने को होता नहीं मंजूर। कोई बताएगा इसमें दिल का क्या होता है कसूर। जी हाँ, क्या एक तरफा प्यार गलत है? जी नहीं, बिल्कुल गलत नहीं है। क्या सामने वाले को पता है हम उससे प्यार करते हैं? हमारा एक तरफा प्यार है, मान लो कोई बंदा है वो एक तरफा प्यार करता है, सामने वाले बंदे को कुछ कहता नहीं है। मान लिया कि सामने वाला बंदा किसी और से प्यार करता है, वो किसी और के साथ रिलेशनशिप में है, तब भी हमारा प्यार वैसा ही रहता है। कोई नहीं, एक तरफा है तो क्या हुआ, मैंने अपना खुदा माना है उसको, है ना। यही फीलिंग आती है ना। तो देखिए कुछ लोग क्या करते हैं, एक तरफा प्यार में हिम्मत तोड़ देते हैं, हिम्मत टूट जाती है उनकी। उनको लगता है कि भाई नहीं, कुछ नहीं हो पाएगा, शायद मेरा प्यार ही कमज़ोर है, कुछ ऐसा सोचते हैं। तो सबसे पहली बात तो अपने लव पर कभी डाउट मत करिएगा, क्योंकि प्यार इस दुनिया की सबसे ताकतवर चीज़ है। प्यार इस दुनिया की सबसे ताकतवर चीज़ है। अगर आपके प्यार में ताकत होगी तो आप जिसको चाहते हैं वो ज़रूर आएगा आपके पास। अगर आपके प्यार में ताकत है, आपका प्यार सच्चा है, आप कोई बेनिफिट नहीं देख रहे हैं, तो आपका प्यार आपके पास ज़रूर आएगा, ज़रूर आएगा। तो एक तरफा प्यार करना गलत नहीं है। एक तरफा प्यार हम करते हैं, पेशेंस रखना पड़ता है। पेशेंस रखो, राजा बनोगे। सच्चा प्यार करो। खामोश हूँ मैं लेकिन इनकार तो नहीं कर नहीं है, मेरी नाकामियाँ है कोई हार तो नहीं है। हम तुम्हें पा ना सके तो क्या हुआ, लेकिन सिर्फ तुम्हें पा लेना प्यार तो नहीं है। इसकी गहराई में जाओ, आपको कुछ समझ में आएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़। मेरा मानना ये है कि सच्चा प्यार जो होता है वो इस दुनिया की सबसे ताकतवर चीज़ है, जिसके सामने दुनिया की हर चीज़ घुटने टेक देती है। एक तरफा प्यार गलत नहीं होता, एक तरफा प्यार गलत नहीं होता।
आपके प्यार में सच्चाई है, आपके प्यार में ट्रुथ है। अगर आपका कोई बेनिफिट नहीं है इसमें, आप ट्रू लव करते हैं और आप रियल में चाहते हैं कि she is for me, he is for me, तो भाई आपको ज़रूर मिलेगा। आपका प्यार सच्चा है तो आपका जिससे आप प्यार करते हैं वो कहीं नहीं जाएगा, वो आपके पास ज़रूर आएगा। तो निराश मत हो मेरे दोस्तों, वेट करो, पेशेंस रखो। उम्मीद आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो और चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर दो। Thank you.